नमस्कार, आपके साथ मैं हूं तृप्ति विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं NEWS TIMES CHAIBASA. इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आइए नजर डालते हैं सिंहभूम की खबरों पर। पश्चिमी सिंहभूम जिले के लोगों ने अंग्रेजी नव वर्ष 2024 का दिल खोलकर स्वागत किया। 31 दिसंबर की रात में शुरू हुआ जश्न आज देर रात तक चलता रहा। लोग अपने अपने तरीके से नव वर्ष का आनंद उठाते नजर आए। पश्चिमी सिंहभूम जिले में दर्जन भर से ज्यादा पिकनिक स्पॉट है, जहां नए वर्ष का जश्न मनाने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ती है। लोग परिवार और दोस्तों के साथ खाने पीने और नाचने गाने का आनंद लेते हैं। चाईबासा के ज्यादातर लोग कुजू नदी तट पर और लुपुंगुटू पर पिकनिक मनाकर नए साल का स्वागत किए। कुजू स्थित खरकाई नदी के तट पर दोनों ओर आज लोगों की भीड़ रही। कहीं कोई भोजन पकाता नजर आया तो कोई म्यूजिक के धुन पर डांस करता नजर आया। खाने पीने के साथ लोगों ने परिवार के साथ समय बिताया और नए साल का स्वागत किया। पिकनिक स्पॉट पर विधि व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए जिला पुलिस की ओर से हर जगह पर्याप्त संख्या में पुलिस जवानों को तैनात किया गया था। जगन्नाथपुर अनुमंडल क्षेत्र में रामतीर्थ, मुर्गा महादेव, गुआ, किरीबुरू, नोआमुंडी सहित अन्य स्थानों पर लोगों ने पिकनिक का आनंद लिया। वहीं चक्रधरपुर अनुमंडल क्षेत्र में लोगों ने पंप डैम और नदी किनारे नए वर्ष का जश्न मनाया। लोग परिवार के साथ मंदिरों में पूजा पाठ करते दिखाई दिए। नकटी डैम और पंसुआ डैम में भी पिछले दो दिनों से जश्न का माहौल है। लोग यहां पिकनिक मनाने पहुंच रहे हैं, जहां खाने पीने के साथ ही बोटिंग का भी आनंद ले रहे हैं। जिला प्रशासन की पहल पर पंसुआ और नकटी डैम को विकसित किया गया है। विकसित होने के बाद से यह दोनों डैम हर दिन गुलजार रहता है और नए साल के मौके पर तो खास तौर पर यहां लोगों की भीड़ जमा हो रही है। पिकनिक स्पॉट पर जिला पुलिस की ओर से पूरे दिन सुरक्षा व्यवस्था के लिए पुलिस बल को तैनात रखा जा रहा है। वैसे तो जनवरी भर नए साल का जश्न मनाया जाता है, लेकिन आज पहला दिन है, इसलिए लोगों में खासा उत्साह देखने को मिला। रोटरी क्लब की ओर से एक मासिक रक्तदान सह जागरूकता शिविर का आयोजन ब्लड बैंक सदर अस्पताल चाईबासा में किया गया। शिविर में 10 यूनिट रक्त संग्रह किया गया। मासिक रक्तदान में लगातार हर तीन माह के अंतराल पर रक्तदान करने वाले प्रमोद सुरीन के रक्तदान से शिविर का शुभारंभ किया गया। शिविर का आयोजन स्वर्गीय हरभजन सिंह खोखर की याद में किया जाता है। इस मौके पर क्लब की अध्यक्ष हिना ठक्कर, सचिव हर्षराज मिश्रा, गुरमुख सिंह खोखर, महेश खत्री, बलजीत सिंह खोखर आदि मौजूद थे।
आप सोने और चांदी के आभूषण खरीदना चाहते हैं तो कहीं और जाने की जरूरत नहीं, चले आइए श्याम ज्वेलर्स में। धनतेरस, दीपावली और छठ के मौके पर श्याम ज्वेलर्स की ओर से दिया जा रहा है विशेष छूट। सोने के आभूषण की खरीदारी पर मेकिंग चार्ज पर 30% की छूट, जबकि चांदी के आभूषण की खरीदारी पर मेकिंग चार्ज में 50% की भारी छूट दी जा रही है। इसके अलावा भी ग्राहकों के लिए कई तरह के आकर्षक उपहार की भी व्यवस्था है। श्याम ज्वेलर्स में आपको लेटेस्ट डिजाइन के आभूषण उचित कीमत पर मिलेंगे, इसलिए श्याम ज्वेलर्स आइए और अपनी मनपसंद खरीदारी कीजिए, साथ ही फेस्टिवल ऑफर का आनंद उठाइए। हमारा पता है सोनार पट्टी, सदर बाजार, चाईबासा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू, जी हाँ, नीलम शू का वादा, दाम कम मजबूती ज्यादा। नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू लेकर आया है सभी स्कूलों का school dress, DAV school, Sant Xavier school, जिला स्कूल, एसपीजी मिशन, संत विवेका, रुंगटा, स्कॉट स्कूल इत्यादि के school dress, school bag, school जूते, मोजे, स्कूल बेल्ट, टिफिन बॉक्स इत्यादि उत्तम क्वालिटी के किफायती दामों में उपलब्ध है। तो अवश्य पधारें नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा। जी हाँ, नीलम शू का वादा।
खेल से जुड़ा कोई भी सामान आपको खरीदना हो तो अब उचित कीमत पर चाईबासा में भी उपलब्ध है। सदर बाजार में एफएस टावर में अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन में खेलकूद का सारा सामान आपको मिलेगा। फुटबॉल, क्रिकेट, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल सभी तरह के खेल से जुड़ा सामान अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन में जमशेदपुर से भी कम कीमत पर मिलेगा। इसलिए यहाँ वहाँ भटकने की बजाय सीधे अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन में पधारें और गुणवत्ता युक्त सामान ले जाएं। सदर प्रखंड के घाघरी फुटबॉल मैदान में बांद्रा स्पोर्टिंग क्लब घाघरी द्वारा सेरेंगसिया घाटी लड़ाई के वीर सपूत पोटो हो शहीद दिवस कार्यक्रम आदिवासी रीति रिवाज के साथ पूजा अर्चना कर मनाया गया।
मौके पर मुख्य अतिथि चाईबासा विधायक दीपक बिरुआ ने वीर शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। सबसे पहले घाघरी गांव के देवरी द्वारा विधि विधान से पूजा अर्चना कर पोटो हो की तस्वीर पर माला पहनाकर कार्यक्रम का आरंभ किया गया। इसी के साथ उपस्थित अन्य लोगों ने बारी बारी से पोटो हो के तस्वीर पर पुष्प अर्पित कर शहीद दिवस को सादगी से मनाया। इस अवसर पर बांड्रा स्पोर्टिंग क्लब घाघरी की ओर से तीन दिवसीय फुटबॉल प्रतियोगिता का आयोजन भी किया गया। इसका समापन पहली जनवरी को शहीद दिवस के अवसर पर हुआ। प्रतियोगिता के विजेता एवं उप विजेताओं को विधायक एवं अन्य अतिथियों के हाथों पुरस्कृत किया गया। प्रतियोगिता का फाइनल मुकाबला रंगीला बॉयज क्लब बनाम बीआरसी टोंटो के बीच खेला गया। इसमें रंगीला बॉयज क्लब की टीम बीआरसी टोंटो को हराकर चैंपियन बनने का गौरव प्राप्त किया। आदिवासी हो समाज महासभा, आदिवासी हो समाज युवा महासभा एवं आदिवासी हो समाज सेवानिवृत्त संगठन की ओर से खरसवां गोलीकांड के शहीदों को बाइक रैली से पहुंचकर श्रद्धांजलि दिया गया। आदिवासी हो समाज महासभा कला एवं संस्कृति भवन हारीगुटू चाईबासा, हारीगुटू स्थित प्राकृतिक आस्था स्थल देशावली में लोगों की सुख शांति के लिए पारंपरिक तरीके से बोंगा बुरू किया गया। बोंगा बुरू के बाद बाइक रैली निकाली गई। बाइक रैली से सभी लोग खरसवां गोली कांड के शहीद स्थल पहुंचे। वहां सभी लोगों ने शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की।
करसवा लड़ाई केन वीर बार को जोरंगजेब करसवा लड़ाई केन वीर बार को जोरंगजेब करसवा लड़ाई केन वीर बार को जोरंगजेब करसवा के वीर शहीद अमर रहे। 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 करसवा लड़ाई केन वीर बार को जोरंगजेब।
आपसे फिर मुलाकात होगी कुछ नए खबरों के साथ। तब तक बने रहे हमारे चैनल पर। धन्यवाद।